हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत भारत के महान ग्रंथों और काव्यों का संपोन संकलन सब्सक्राइब करें तिलक सीतारामचरित हतिपावन बदुर सरस अरुकती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए ये की प्यास मुझेत न बुचाए लक्षमन इस प्रदेश की सुनतरता देखकर बार बार जानके कि याद आती है ऐसे द्रश्य उसके मन को बहुत भाते थे परन्तु आज न जाने वो किस अवस्था में होगी क्या सोचती होगी भावी भी आपके बारे में सोचती होगी उन्हें अपने से ज्यादा आपकी चिंता होगी हाँ लक्षमन उसे पूर्ण विश्वास होगा कि हम उसे अवश्य खोज लेंगे इसी भरोसे पर वो जेवित होगी होगी न लक्षमन हाँ भाईया वह एक वीर आरेकन्या है कितना भी दुखा जाए पर वो विचलित नहीं होगी मेरे राजा की बस सिधी तरह मान ले क्या कमी है हमारे लंकेश्वर में अरे सुन्ती है कि नहीं बोल ला तू महराजा धिराज डावड की बात मान ले नहीं तो मार मार के तेरे टुकुरे तुकड़े कर दूंगी समझी ओल मानेगी कि नहीं मानेगी अरे कुछ को बोल यह ऐसे नहीं मानेगी इसे माय से डराओ मायावती तुम इसे अपनी माय से भ्रहमित कर दो देखो मैं इसे किस प्रकार से सीधे रास्ते पर लाती हूं हमारे लंकेश्वर की बात मान ले नहीं तो मार मार के टुकड़े टुकड़े कर दूंगी समझी क्यों स्वयम अपनी शत्रु बन रही हो नातानी छोड़ो महाराज धिराज रावन की शरण में आ जाओ तुम्हें हर प्रकार का सुख मिलेगा ऐसा वैभव ऐसा सुख तीनों लोकों में किसी स्थी को नहीं मिला होगा जो तुम्हें मिलेगा तुआर पर आये हुए भाग्यो को ठोकर मत मारो रानी अब भागी मान जा नहीं तो हम ऐसे भयानक पशू तेरे उपर छोड़ेंगे जो तेरी पोटी पोटी नोज डालेंगे कि अब देख क्या गति होती है तेरी कि महाराज की जय हो महाराज हमारा ये गुप्तचर समाचार लाया है पंपापूर सरोवर के आगे दो अंजान वेक्ती जंगल में घूमते हुए दिखाए दिये वो रिश्यमुक परवत की ओर बढ़ रहे हैं क्या कह रहे है वो नील वो दोन रिश्यमुक परवत की ओर बढ़ रहे हैं जी हां जामवन जी वो बार बार रिश्यमुक शिकर की ओर दे रहे हैं ऐसा लगता है वो इसी चोटी पर पहुंचने का मार ढून रहे हैं गुप्तिचर का कहना है कि अपनी भाषा में बात्चित करते हुए वो बीच बीच में महाराज सुग्रीव का भी नाम लेते हैं हमारा नाम ले रहे थे क्या कह रहे थे क्या सुना तुमने जी मैंने इतना ही सुना उनमें से जो छोटा था वो बड़े से कह रहा था कि महाराज सुग्रीव अवश्य इसी चोटी पर रहते होंगे हमें वहां पहुंचने का मार्क शीग्र ही ढोड़ना चाहिए और थात उन्हें यहां का मार्क विदित नहीं इससे यह सिद्ध होता है महाराज कि वह इस प्रदेश से अंजान है और यहां पहली बार आये हैं परन्तु यह भी सिद्ध होता है कि वह पैटक नहीं है जो केवल आये हैं उनका एक लक्षे है महाराज सुब्रीव तक पहुंचना कि वह इंसे भेट करना चाहते हैं यह आकरमन यह विचार करने की बात है तुम ठीक कहते हो नल उनका आगमन विचार योग्य है क्यों आए हैं किसने भेजा है और थात आप लोगों को शंका है कि महाराज ब पूरवक रहते है हैं और उन्हें कुछ कहते हैं यह तो हम जानते हैं कि शान्ती से रहते हैं उनकी अंक्पिने तो महाराज सुवरीव और इनके हम चार मंत्री काटे की तरह घřटक रहे होंगे वह जानते हैं कि जिस तुम ठीक कहते हो नल इसलिए आज बाली भाईया ने दो मनिश्व भेजे होंगे जिससे हमें कोई संदेय नहों तुमने कहा देखा उने परबत के नीचे तराई के वन में तुम कहा थे मैं पेड़ पर बैठा हुआ था उसके नीचे से वो जा रहे थे कैसे लगते हैं वो जी अच्छे लगते हैं अच्छे बुरे की बात हमने कहा पूछी हम जानना चाहते हैं किस डील डॉल के हैं कैसी वेशभूशा है उनकी जी दोनों युवक हैं अती सुन्दर हैं मुख पर एक मोहिनी है वेशभूशा से कोई तपस्वी ही लगते हैं परंत दोनों को समझ में नहीं आता है मेरी समझ में आता है बाली ने जान बूझकर ऐसे दो व्यक्ति इस प्रदेश में भेजे हैं जो यहां के लिए अंजान है वो दोनों तपस्वी महराज सुग्रीव के पास सहता मांगने या भिक्षा मांगने के उद्देश से हमारे यहां कि भाती धनुषबाल उठा रखा है वो क्यों वह इसलिए कि यदि हमें असावधान यह शक्ति हीन पाएं तो सरपाकर हमें समाप्ट भी कर दें इसलिए प्रतिदिन की आशंका से तो यहीं उत्तम है कि आप बाली पर अकमन करके उससे कृष्विंदा का राज्य छीन लीज रखता है उसके दरबार में आपका कोई विशेश भाक्त हो जो आपकी सहायता कर सकता है परंतु राजन अपने खोय हुए राज्य को पुना प्राप्त करना आपका विरोचित कर्तव्य है उसके लिए राजनीती साम दाम दंड भेद सारे अस्त्रों का प्रियोग उचित मा दामती है शत्रो को शकती से नहराय जा सके तो उसके साथियों में भेद फूट डाल दो यही राजनीती है मैं कहता हूं कि बाली के इन दोनों गुपत चरों को पकर लिया जाए और इनसे ही किशकिंदा के सारे रहस से जानकर बाली के साथियों में फूट डालने के लिए इ कि इनका ही प्रियोग किया जाए यह ठीक है परंतु महराज यह बाले के भेजे हुए है भी यह नहीं पहले इसका पता कर लिजिए यह यह भी ठीक है परंतु इसका भेज चैसे मिलें हम सब में सबसे अधिक बुद्धिमान हनुमान है उनको उनका रहस से जानने के लिए भेजा जाए वो समयाने पर बल और बुद्धी दोनों का प्रियोग कर सकते है तुमने बहुत उत्तम बात की है जामन्त हनुमान कहा है उन्हीं को भेजो पहले उन्हें ढूंड तो लीजिए कहीं एकांत में बैठे हरी ओम का जब कर रहे होंगे चलो हनुमान को ढूंडते हैं आओ हनुमान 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 आपकी साधना भंकी इसके लिए शमा करे है महावीर महाराज सुग्रीव ने आपको किसी आवश्यक कारवश बुलवाया है महाराज सुग्रीव ने बुलाया है जी हम स्वैम ही आ गए महाराज प्रणाम महाराज सुखी रहो आपने क्यों कष्ट किया आपके लिए एक बहुती महत्तपूर्ण कारे निश्चित किया गया है विलंब करना हानिकारक होगा अइसा कौन सा कामान पड़ा है हनुमंत रिशेमुक परवत के नीचे तराई के वन में दो जन मनुश्य रूप में घूम रहे हैं तपस्वी वेश और वीरों का बाना है कुछ संदे होता है कि बाली के भेजे हुए गुप्चर है हम पांचों को आफसर पाकर समाप्त करने के लिए आये हैं तुम हम सब में बल्वान हो इसलिए तुम जाकर उन्हें पकड़ लो और हमारे सामने लाओ फिर हम बाली के विरुद उनका प्रयोग करेंगे किवल संदेह में पकड़ लूँ यह कहां कि बुद्धी मानी है विशत्रु है या मित्र इसका निश्य तो कर लेना चाहिए इसका निश्य भी तुम ही कर सकते हो जामवन ठीक कहते हैं कि तुम बल और बुद्धी में हम सबसे बढ़कर बलवान हो तुम कोई शदम रूप धारण करके उनके पास जाओ और पता करो वे कौन है किस अभे प्राय से आए है जैसा अफसर देखो बुद्धी अथ्वा बल का प्रयोग करके तुम उनको अपने किसी सुरक्षत स्थान पर भाग जाएंगे महाराज आपके सीवक्य होते हुए आपको भागना पड़े तो हनुमान के जीवन का क्या लाब आप निशिंत रहें यदि वो शत्रुपक्ष के हैं जो भी हैं देव असुर किन्नर गंधर्व अथ्वा मनुष्य मेरे जीते जी वो आपको कोई भी हाने नहीं पहुंचा सकते हैं मुझे आग्यां दीजिया महाराज भाइया लगता है यहीं है वदो परवश्य खार परंतु पहले किस पर जाएं कि आगे कमार बहुत दुर्गम दिखता है कि देखने में कोई सज्जन विप्रजान पढ़ते हैं आओ इनहीं से मार पूछे भाया मुझे तो यह कोई वेद पाठी पंडिती लगते हैं परंतु दुर्गम निर्जन स्थल में एक किस अभी प्राय से आये होंगे तनिक सावधानी से बात करना भाया मुझे तो यह असली नहीं दिखाई देते हैं वन में आने के बाद तुम बहुत शंकालू सुभाव के हो गए हो लक्ष्मा अनुवह ही कुछ ऐसे हो रहे हैं भाया हम रिश्वावग परवत पर जाने का माग धून्ड रहेगे म pozw More Understand मअनुवानम सत्यं अस्ति क्या आप हमें बताने की किरपा करेंगे की रिश्वावग परवत के शिखर पर जाने ले का मार कौन से हैं किम्प्रयोजिनम, किम्प्रयोजिनम, इमान दी शुब जलाम, शोभयन्तो तरस्विनो, प्रभ्याम पर्वतेंद्रो, सव्यु यौरन भाषित, श्रीमन्तों, रूपसंपन्नों, व्रिशबश्रेट्र विक्रमों, एवं मा परिभाषतं, कस्माद्वय नाभी भाषता, हेवे प्रिश्रेष्ट, चतुराई के साथ, शिष्ठाचार योग्त, अपने सुमधुर, संस्कृत संभाषन द्वारा, आप जिस प्रकार हमारे विशय में जानने को जिग्यासु हो उठे हैं, उससे हम भी विचार में पढ़ गए हैं, क्या आप वास्ता में वही हैं, जो द हम यहां दक पहुंची गए हैं, तो रिश्यमूख परवत के शिखर तक भी पहुंची जाएंगे, रोशम करो ती दोशम, तरुन तपस्वी, रोश त्याक कर केवल इतना बता दे, रिश्यमूख परवत पर किस के पास जाना है, वर्षों बेतीत हो गए, इस पत पर किसी का आगमन नहीं हुआ, आप क्यों लालाई थें वहां जाने को, हमारे प्रेशन के उत्तर में एक और प्रेशन, भया, इनके चक्कर में मत पड़िये, हम अपना मार्क सौई ढूंड लेंगे, तुम्हारा कथन सर्वथा निर्थक नहीं, परन्तु हम इनकी पांडेत्य से मंत्र मुग्ध हो गये है, यह अथर वेद, यजुर वेद, साम वेद के ज्याता परमविद्वान जान पड़ते हैं, ऐसे व्याकरण वेद, वेद्वेद्वेद्ता महात्मा के मन में, किसी प्रकार के छलकपट की भावना की संभावना नहीं हो सकते, इनसे मेल करना हमार अच्छी बात है, आप कर लिजे इनसे मेल, बात यह है, ब्राम्हर देवता, हमें निर्देश प्राप्त हुआ है, कि महाबली सुग्रीव, रिश्यमूग परवत पर वास करते हैं, हमें उनसे मिलना चाहिए, महाराज सुग्रीव से, वो किसी से नहीं मिलते, आपको कैसे प और हम है उनके कुलपुरोहित, पंडत के स्री नंदन, कुलपुरोहित? हाँ, कुलपुरोहित, हमारी मंत्रणा के बिना, वो किसी से नहीं मिलते, सो यह बताईए, कि रिश्यमूग परवत का पता किसने दिया है, आपको? माता शबरी ने, माता पस्विनी शबरी, किम कारण किम अभिप्रायम भाया यह पंडित महाशाय तो केवल प्रश्न करना ही जानते हैं मेरा अनुमान है कि इन पंडित महाशाय का नाम ही प्रश्ननन्द महाराज है प्रश्न का उत्तर देना तो उनके गुरुने ने सिखाया ही नहीं और आप केवल रोश करने में ही प्रवीण है और आप शांता कारम थीर गंफीर हैं वीर मनुष्यों देव रूपीडों कृपा करके अपना मंतव्य प्रकट कीजिए बात यहे है विप्रवर माता शबरी ने हमारा मार्व दर्शन किया है उन्होंने बताया है कि इस समय महराज सुग्रीव से मिलना हमारे लिए कल्यान कारी होगा यदि आपके कथना अनुसार सुग्रीव जी नहीं मिल सकते तो हमें उनके मंत्री शिरी हनुमान जी से ही मिलवा दीजिए आपकी असी मनुकमपा होगी अप हनुमान से मिलेंगे अवश्य उनके दर्शन हो जाएंगे तो सुग्रीव जी से मिलने का साधन भी सुगम हो जाएगा यदि आप अपना वास्तविक परिशे दे दें तो हनुमान को हम अभी बुला देंगे इसी खषण लोग इसी खषण बुला देंगे जिसे हनुमान इनकी पोथी में बंद है अवश्य आप अपना परिशे तो दीजिए हनुमान मेरे चुटकी बजाते ही आ जाएंगे अच्छी बात तो सुनो हम आयोध्या के परम प्रतापी महराजा दश्रत के पुत्र हैं हम वानर राज सुग्रीव से मित्रता करना चाहते हैं मेरा नाम लक्षमन है यह मेरे जेश्ट भाता श्री राम चंद्र जी है राम श्री राम चंद्र आप स्वयम हाँ भाई स्वयम श्री राम यहीं है अब बजाओ चुटकी बुलाओ अनुमान को श्री राम यह क्या कर रहे हैं आप यह उचित नहीं एक तो हम आपके द्वार पर कुछ मांगने आए हैं दूसरे आप ब्रहमर के रूप में हैं महराज सुग्रीव के कुल पुरोहित तीनों प्रकार से आप तो पूजनी हैं विप्रवर फिर आप मेरे चरण क्यों छू रहे हैं उझे पाप लगेगा स्वामी के चरण छूना पाप नहीं होता प्रभू परन्तु मैं आपका स्वामी नहीं हो आपके स्वामी तो महराज सुग्रीव हैं स्वामी का मित्र भी स्वामी ही होता है प्रभू इसलिए आप मेरे स्वामी हैं वंद नहीं हैं आपने सेवक को उठा कर अपने गले से लगा लिया यह आपकी महंता है ऐसे दैयालू स्वामी के लिए तो सेवक को प्रण भी निचावर कर देना चाहिए इतनी मीठी मीठी बातें कर रहे हैं पंडित महाशाय परंद तु अभी तक अपनी पहचान नहीं होने दी यही कोशल गुप्त चर की निशानी है लक्षमन भाईया अब गुप्त क्या रह गया है सारे ब्रहम दूर हो गए खेवल मन में इतना सा खेद रह गया है मैं तो पहचानने में इतनी देर क्यों कर दी हनुमान तुम हनुमान हो हाँ भाईया मैं ही जिर सेवक वही हनुमान हूं क्या गज़ा दोगे वही है लुप्त का बाल सा रह खेद लुप्त कर दो नहाँ जाँसे है लोगे है लया है तो जहाँ खेदो सबस्जाएंटेशन अज़न आखणत जहाँचान चर चर रहाँ पराईया तो रहुत कर दोग्त टूब शुमाने दुमाने तक्षमाने लिएक कि प्रभु अपने सेवक को पहचान नहीं सके इसमें अवश्य मेरा ही दोश होगा कि दोश तुम्हारा नहीं अनुमंत तुम्हारे विद्वत्ता का है कि इतने बड़े-बड़े संस्कृत के मंत्रों से जो तुम अपने पांडित्ति का प्रभाव हम पर जमा रहे थे हम तो उसी से डर गए भीया यहीं तो भूल हो के प्रभु जहां भक्त ने प्रभु के साम में अपने ज्यान और पांडित का प्रदर्शन किया वहीं प्रभु उस पर हसने लगते हैं कि जाओ अब तुम अपने ज्यान द्वारा मुझ तक पहुंचो भगवन इस भूल के लिए शमा करदे प्रभु शमा करदे भगवन नहीं हनुमाल तुमसे तु सपने में भी कभी भूल नहीं हो सकते तुम तो मुझे लक्षमन और भरत के समान ही प्रेय हो उधरी बाते करते रहेंगे भीया इधर भी क्रपा दस्टी डालो शीराम के तुम भी सेवक मैं भी सेवक इसी नाते अपना छोटा भाई समझ कर मुझे गले लगा लो भीया लक्षमन मेरे भाई आ अपने स्वामी वानराज सुग्रीव के आदेश से आपका भेज जानने के लिए मुझे अपना रूप बदलना पड़ा अच्छा तभी इतने बड़े गुप्चर बनकर आये थे आप तो भेद पा लिया अब तो हमें महराज सुग्रीव से मिला देंगे भीया आवश्य लक सुग्रीव को भी आपकी सहाइथा चाहिए उनकी पत्नी और राज्य उनसे चिन गए हैं कि सूरिय कुल्भूशन रखुनाथ और सूरिय पूत्र सुग्रीव की मित्रता दोनों के लिए कल्यान कारी और सुभल दायक होगी चलिए रिश्यमक परवक पर चलिए भगवर वहीं चलकर सारी बाते होंगी जिस राजा का तुम जैसा ज्यानवान विद्ध्वान और बुद्धिमान मंत्री हो वो बड़ा भाग्यशाली है ऐसे राजा से मित्रता करके निश्चे ही सारे मनूरत सुभल होंगे तुम हमें आप मेरे साथ चलिए परन्तू उपर जाने का मार बहुत कठिन है आप दोनों मेरे कंधों पर विराजमान हो जाए कंधे पर मैं आपको वायूमार से उपर ले जाओंगा परन्तु तुम हम दोनों को अपने कंधे पर कैसे बेठा लोगे नहीं नहीं लक्ष्वन भाया आप प्रभू अपनी इक्षा से शुरीरधार्ण करने की और गरीमा लग्मा आदिविद्याई जानते हैं। प्रभू। दुर्गम पल्वत मारग पे निजु से वक के संग आये स्वामी। भक्त के काधर पे आनविरा जीए। भक्त का मान बढ़ाये स्वामी। ऐसे भक्त कहां, कहां जग में ऐसे भगवान। ऐसे भक्त कहां कहां जग में ऐसे भगवान काने पर दो वीर बिठा कर चले वीर हनुमा काने पर दो वीर बिठा कर चले वीर हनुमा राम पयो दधि अनुमद हन्सा अधि प्रसन सुनी नाथ प्रशन्सा निश्दन रहत राम के द्वारे राम महानिधि कपी रखवारे राम चंद्र हनुमान जगोरा चितवत रहत राम की योरा भक्त शिरो मनिने भक्त बचसल को लिया पहचान भक्त शिरो मनिने भक्त बचसल को लिया पहचान काने पर दो वीर बिठा कर चले वीर हनुमान काने पर दो वीर बिठा कर चले वीर हनुमान राम लखन अरूहन मत वीरा मान हूं पारखी संपुट हीरा तीनों हो तुस शोभित ऐसे तीन लोक एक संग हो जैसे पुलकित गात नैन जल छायो अकत्री या सुख हनुमत पायो आज नहीं जग में कोई बजरंगी सा धनुमान काने पर दो वीर बिठा कर चले वीर हनुमान काने पर दो वीर बिठा कर चले वीर हनुमान विध्यावान गुनिय की चातुर रामकाज करिवे को आतुर आपन तेज समहारा आपे तीनों लोक हांकते कांपे दुरगम काज जगत के जेते सुगम नूक रहे तुम्हुरे तेते प्रभुवर से मांगो सदापत सेवा को वर्दान काने पर दो वीर बिठाकर चले वीर हनुमान काने पर दो वीर बिठाकर चले वीर हनुमान काने पर दो वीर वीर बिठाकर चले वीर हनुमान काने पर दो वीर हनुमान काने पर दो परец बदया घ्रión के पर दो वीर हrafनुमान काने थिवर और मांगो के जगत RPG झाल झाल आईए, पधारिये प्रभू, आप तनिक यहीं ठहरी मैं महाराज सुग्रीव को आपके आगमल की सूचना देता हूँ आप हमारी चिंता ना करें कपीवर जी मंगल भावन अमंगल हारी रव हो सुधशरत अजिर विहारी सीताराम चरीत अतिपावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास भुझत न भुझाए हुझे